नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। मैं आपको ये चैनल सब्सक्राइब करने की तो नहीं कहूँगा, पर आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो आप इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। कुछ लोग गैस किट इसलिए नहीं लगवाते हैं क्योंकि साइड बॉक्स जो लगाते हैं उसकी वजह से उनको एक झंझट सा महसूस होता है। आज हम आपको बताएंगे कि बिना साइड बॉक्स के आप कैसे अपनी बाइक के अंदर गैस किट फिट करवा सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं वेपोराइज़र की। ये है अपना वेपोराइज़र, पीले रंग का है। मेरे को ये पसंद नहीं था, मैंने एक ही पीस मंगवाया था, अब किसी और को लगा नहीं सकता, इसलिए अपनी खुद की बाइक के अंदर ही लगा रखा है। ये वेपोराइज़र आप देख रहे हैं, इसको आप इंजन के ऊपर जो मैंने फिट कर रखा है ऐसे भी फिट कर सकते हैं, पर कुछ साथी हैं जो कहते हैं कि यहाँ पर फिट करने से ये थोड़ा भद्दा सा लगता है, लोगों को पता चलता है, पुलिस वालों का डर भी रहता है। बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि पुलिस वाले इसका चालान आज तक मैंने कहीं नहीं देखा इसका चालान कटते हुए। अब आपको मैं बताता हूँ कि इस वेपोराइज़र को आप साइड में भी लगा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको यहीं पे लगाना ज़रूरी है। आप पेंट्री का जो बॉक्स है उसके अंदर भी लगा सकते हैं। इस वेपोराइज़र को आप थोड़ा सा आगे पीछे कहीं भी कोई भी एक स्क्रू दिखाई दे उसे खोल के उसके अंदर आप फिट कर दो। मैं अपनी सब लगभग सभी गाड़ियों के अंदर मैजिक का जो मोटे वाला वेपोराइज़र आता है उसका यूज़ करता हूँ। उसकी परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है। ये तो वैसे एक नमूना सा होता है, नकली सा आइटम दिखाई देता है कस्टमर को भी। चलो हम अपनी बात करते हैं टॉपिक की। अब वेपोराइज़र की बात थोड़ी सी और बताता हूँ आपको। आप वेपोराइज़र को यहाँ पे भी लगा सकते हैं। ये जो नट दिखाई दे रहा है इस नट की जगह पे आप यहाँ पे वेपोराइज़र को लगा दो, किसी को भी दिखाई भी नहीं देगा और आप एवरेज वगैरह सेट करनी है वो कर लोगे। उसके बाद अगर आप चाहो तो ये बैटरी बॉक्स होता है इस बाइक के अंदर, जहाँ बैटरी लगी होती है इस ढक्कन को खोल के, कुछ लोगों के पास बैटरी नहीं होती है, उस जगह पे फिट कर दो, बिल्कुल ही किसी को दिखाई नहीं देगा। अभी हम बात करते हैं कि टैंक लगाए बिना हम अपना गैस टैंक को कहाँ पे फिट करें। साइड बॉक्स के बिना हम कैसे टैंक को, जो गैस का टैंक है उसको कैसे फिट करें। हमने यहाँ पर ये स्टैंड बनाया है, छोटा सा स्टैंड बनाया है, बिल्कुल ही घर पे आप इसको अच्छे से कहीं वेल्डिंग की दुकान पे मिस्त्री से भी तैयार करवा सकते हो, पर मैंने आपको एक बार बताने के लिए, समझाने के लिए ये घर पे तैयार करवाया है। आप ये टैंक है, इसके अंदर बाहर लगाने से गैस जमने की दिक्कत तो आती नहीं है, क्योंकि ये तीन किलो दो सौ ग्राम गैस आती है, साढ़े चार किलो वज़न का टैंक होता है। ये देखिए, ये सोकर का जो नट है इसके अंदर हमने यहाँ पे इस पत्ती को लगाया है। हाँ, ये पत्ती यहाँ लगा के इस पत्ती को यहाँ पे ज्वाइंट कर दिया। नीचे जो स्टैंड है उसके ऊपर इस टैंक को रख रखा है। यहाँ से ये पत्ती अपनी घूम के ऊपर आ जाती है। ऊपर आने के बाद क्या होता है कि ये टैंक को जकड़ के कस के टाइट पकड़ लेती है। यहाँ हमने इसको खोलने बंद करने का सिस्टम बना दिया। ये जो नट है इसको आप यहाँ से खोल भी सकते हैं और यहाँ से इसको टाइट भी कर सकते हैं जितना टाइट करना चाहे।
उसके ऊपर आप देख रहे हो हमारा रेगुलेटर लगा हुआ है। ये जो रेगुलेटर है, यहाँ से इसकी पाइप हमने यहाँ से घुमा के इस पाइप को और इसके सीट के साइड से नीचे से घुमाकर पेट्रोल टैंक के नीचे से इस वेपोराइज़र के अंदर फिट कर दिया है। इससे अभी आपको आगे कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है, बिल्कुल ही बढ़िया और अच्छा तरीका है। ये मैंने बाहर बैग लगा रखा है, ये भी देसी सा बैग लगा रखा है। आप इसको बढ़िया बैग कवर बना के लगाएंगे तो बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा, स्पेस भी आपका बचा रहेगा। तीसरी सवारी, दूसरी सवारी जिसके अंदर जो दिक्कतें आती है वो सारी दिक्कतें ख़त्म हो जाएगी। ये आप अपने घर पे भी तैयार कर सकते हैं, ना किसी तरह की गड़गड़ खड़खड़ की आवाज़ आएगी और आप बिल्कुल अच्छे तरीके से अपनी ड्राइव का आनंद ले सकेंगे। हमारी वीडियो बिल्कुल छोटी सी होती है और उसके अंदर जल्दी से जल्दी आपको जो मेन चीज़ है उसी टॉपिक पे बात की जाती है और वही बताने की कोशिश की जाती है। ये नहीं है कि हम चाहें कि हमारी वीडियो आप 20 मिनट की कर दें और उसके अंदर आपको लगे कि यार इतनी लंबी वीडियो बना दी, ऐसा कुछ नहीं है। आपको अगर हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे भी और अच्छी अच्छी वीडियो हम जल्दी ही डालते रहेंगे।